SBI यानी state Bank of India ने अपना WhatsApp banking शुरू कर दिया है। जी हाँ, अगर आप चाहें तो state Bank of India का WhatsApp banking शुरू कर सकते हैं। अभी इसमें कुछ ही फैसिलिटी शुरू हुई है, आप उसका यूज कर सकते हैं। आ, अगर आप चाहें तो अपना अकाउंट का बैलेंस जान सकते हैं और अपना mini statement भी WhatsApp banking यूज करके जान सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हम WhatsApp banking के लिए रजिस्टर कर सकते हैं और कैसे अपना अकाउंट का बैलेंस या mini statement जान सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल Banking Beats को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर करना पड़ेगा WhatsApp banking के लिए। आपके अकाउंट में जो आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है, आपको वो मोबाइल नंबर लेना है और उसमें एक उससे एक मैसेज करना है आपको। ठीक है, मैसेज में क्या लिखना है हम आपको बताते हैं। मैसेज में आपको लिखना है डब्ल्यू ए, व्हाट्सअप का डब्ल्यू ए और रजिस्टर का आर ई जी। ठीक है, पूरा आपको लिख देना है, बीच में कोई आपको स्पेस नहीं देना है, पूरा लिखना है W A R E जी लिख लेना है। उसके बाद एक स्पेस देना है। ठीक है, डब्ल्यू ए आर ई जी लिखने के बाद आपको एक स्पेस देना है, एक खाली जगह देना है और उसके बाद आपका अकाउंट नंबर लिख देना है। state Bank of India में जो भी आपका अकाउंट है वो ग्यारह डिजिट का होता है, तो ग्यारह डिजिट का पूरा अकाउंट नंबर ध्यान से आपको लिख लेना है। उसके बाद आपको ये इस नंबर पे ये पूरे मैसेज को भेज देना है, seven two zero eight nine double three one four eight. ठीक है, इस नंबर पे आपको ये पूरा मैसेज भेज देना है। ये SBI के द्वारा ऑथराइज नंबर है WhatsApp banking के लिए, आपको इस नंबर पे ये मैसेज भेज देना है। अगर आप मैसेज भेजेंगे तो उधर से थोड़ी देर बाद एक कंफर्मेशन मैसेज आएगा कि आपका SBI WhatsApp banking के लिए आपका नंबर रजिस्टर हो गया है। अगर ऐसा हो जाता है तो अब हम आप, अब आपको सेकेंड स्टेप करना है। सेकेंड स्टेप में क्या करना है आपको, ये WhatsApp banking का नंबर है, ये आपको सेव करके रख लेना है। जैसा कि हम व्हाट्सअप अगर यूज करते हैं नॉर्मल व्हाट्सअप, तो कोई नंबर सेव कर लेते हैं, उससे हम हम अपना मैसेज भेज सकते हैं या मैसेज उधर से आता है। तो उसी तरह से ये WhatsApp banking का SBI का नंबर है, इस नंबर को आपको अपने कॉन्टैक्ट में सेव करके रख लेना है। Nine zero double two six nine zero double two six. ध्यान से आप सही सही नंबर ही अपना सेव करें। ठीक है, आपका ये नंबर सेव हो जाता है। तो उसके बाद अगर आप कभी भी आपको अपने अकाउंट का बैलेंस जानना हो या mini statement जानना है तो आपको सिर्फ हाई लिख के मैसेज करना है। नॉर्मल जैसे आप मैसेज करते हैं उस तरह से बस आपको हाई लिखना है, एच आई हाई लिखेंगे तो उधर से आपको रिप्लाई में मैसेज आएगा। उसमें दो ऑप्शन आपका रहेगा, वन और टू, इस तरह से रहेगा। अगर आपको अपने अकाउंट का बैलेंस जानना है तो आपको वन में रिप्लाई करना है। वन अगर आप रिप्लाई करते हैं तो आपको मैसेज मैसेज में उधर से आ जाएगा कितना आपका अकाउंट का बैलेंस है। ठीक है, और आपको अगर mini statement चाहिए तो आप टू रिप्लाई कर सकते हैं। टू रिप्लाई करेंगे तो आपका लास्ट कुछ ट्रांजेक्शन आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से आप ईजिली WhatsApp banking यूज करके अपने अकाउंट का बैलेंस जान सकते हैं, और भी फ्री ऑफ कॉस्ट, इसका कोई चार्जेस नहीं लगता है SBI के द्वारा, पूरी तरह से फ्री है। लेकिन ये ज़रूरी है कि आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर होना चाहिए आपके अकाउंट में। जो मोबाइल नंबर रजिस्टर है आप उसी से इसका लाभ उठा सकते हैं। वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल Banking Beats को सब्सक्राइब करके रखिए। और अगर आपको रजिस्टर करने में कोई इशू हो रहा है तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे कि हम आपका हेल्प कर सकें।